तो hello friends, welcome to the channel Tricky Brain. तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शुभम और आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस Free Online Coaching Classes पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल पर कक्षा दसवीं के गणित विषय की क्लासेस अभी फिलहाल चल रही है। हमने पिछले चार लेक्चर में गणित विषय का पहला चैप्टर कंप्लीट कर लिया है। आज से हम शुरू करने जाने वाले हैं दूसरा चैप्टर। ठीक है, यदि आपने पहला चैप्टर यानी पहले चैप्टर की जो वीडियो या फिर पहले चैप्टर के क्लासेस ज्वाइन नहीं किए हैं तो यहाँ आई बटन पर लिंक मिल जाएगा। आई बटन पर क्लिक करके आप वह वीडियो भी देख सकते हैं, या फिर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा आपको चैप्टर वन क्लासेस करके, वहाँ पे भी क्लिक करके आप चैप्टर वन के सभी वीडियो देख सकते हैं। तो आज से शुरू करते हैं दूसरा चैप्टर। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि हम हमारे इस यूट्यूब चैनल पर कक्षा दसवीं के गणित विषय के सभी चैप्टर्स के बारे में पढ़ेंगे, सभी Prashnawali ke hal करके दिखाएंगे। आपके प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन भी आपको रोजाना दिए जाते हैं और उनके आंसर, जो भी सही आंसर हमें कमेंट करके बताता है, उनके नाम भी हम अगले वीडियो में दिखाते जाते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, हम अपनी क्लासेस में जो भी पढ़ाई करेंगे उनके डिटेल नोट्स आपको मिल जाएंगे। नोट्स कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं वह भी इस वीडियो में दिखाया गया है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। उस नोट्स में क्या क्या मिल जाएगा, तो उस नोट्स में हम जो भी यहाँ पे पढ़ाई करेंगे उनके कॉन्सेप्ट देखने को मिल जाएंगे, क्लियर कॉन्सेप्ट होंगे, सभी Prashnawali ke hal देखने को मिल जाएगा। तो PDF आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं वो तो वीडियो में दिखाया गया है, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। और हाँ फ्रेंड्स, यदि आपको हमारी आज की क्लास अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, यदि आप हमारे रोजाना क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं, रोजाना वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रख लीजिएगा, ताकि जब भी हमारी क्लासेस शुरू हो, जब भी हमारा वीडियो अपलोड हो, आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की एक और क्लास एक नई एनर्जी के साथ। तो आज हम क्या पढ़ेंगे, अध्याय दो, दूसरा चैप्टर हम पढ़ेंगे। दूसरा चैप्टर क्या है, दो चरों का रैखिक समीकरण, linear equation in two variable. चर क्या होता है, ये पिछले चैप्टर में हमने देखा था। चर क्या होती है, आ, ऐसी राशियां जिनके मान बदलते रहते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, चर कहते हैं या फिर वेरिएबल्स कहते हैं। ठीक है, इस अध्याय में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं इसका एक सिलेबस यहाँ पे देख लेते हैं। इस अध्याय में हम क्या पढ़ेंगे, कथनों से समीकरण बनाना। अब कथनों से समीकरण, जैसे कि मान लेते हैं कथन दिया है आ, चार पेंसिल की कीमत बीस रुपये है, तो उसको हम समीकरण के रूप में कैसे लिखेंगे इसके बारे में भी देखेंगे। ठीक है, युगपत समीकरण क्या होता है इसके बारे में भी देखेंगे। समीकरण को हल करना देखेंगे। समीकरण हल करने के तीन मेथड हैं, aalekhi vidhi, प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि। ठीक है, इनके बारे में देखेंगे। इस विधियों से, तीनों विधि से कैसे हम हल करेंगे समीकरण को। समीकरण निकाय के हल के प्रकार, समीकरण के, समीकरण निकाय के हल के प्रकार क्या क्या होते हैं, कौन कौन से उसके प्रकार होते हैं। ठीक है, समीकरण निकाय के हल के प्रकार के बारे में देखेंगे। अज्ञात गुणांक यानी कि अज्ञात गुणांक यानी कि जैसे कि एक्स, जैसे कि चर राशि, चर राशि वही होता है जिनके मान बदलते रहते हैं, तो उनके मान कैसे पता करना है वो हम सीखेंगे इस, इस अध्याय में। समीकरण से कथन बनाना, अब देखो हमने कथन से समीकरण बनाना सीखा था शुरू में, फिर समीकरण से कथन बनाना कैसे, कथन कैसे बनाएंगे इसके बारे में भी देखेंगे। तो ये हो गया सिलेबस, कंप्लीट सिलेबस। तो चलिए एक एक करके सबको पढ़ना शुरू करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कथनों से समीकरण बनाना। तो कथनों से समीकरण कैसे बनाया जाता है ये तो हम देखेंगे ही। पहले ये देख लेते हैं कि कथनों से समीकरण बनाने की जरूरत क्यों पड़ती है। तो देखो, कथन में ऐसे कई अज्ञात राशियां दी रहती है, उन अज्ञात राशियों का मान पता करने के लिए पहले उनका रैखिक समीकरण बना लिया जाता है, फिर उसका मान ज्ञात कर लिया जाता है। ठीक है, अज्ञात चर का मान पता करने के लिए उसका रैखिक समीकरण बनाया जाता है और उसका मान ज्ञात कर लिया जाता है, ठीक है। उदाहरण से समझते हैं, जैसे कि यहाँ पे एक उदाहरण दिया गया है, ठीक है, बुक में भी पहला ही उदाहरण दिया गया है, उदाहरण देख सकते हैं, पहला या दूसरा उदाहरण होगा जो भी है देख लीजिए। उदाहरण क्या दिया गया है, एक थैले में पचास पैसे के सिक्के हैं, इन सिक्कों की संख्या ज्ञात कीजिए यदि थैले में तीस रुपए हैं। क्या बोला गया है कि एक थैला है अपने पास, इसमें क्या है, पचास पैसे के बहुत सारे सिक्के हैं। हमें ज्ञात क्या करना है, यहाँ पे सिक्कों की संख्या ज्ञात करनी है, या यानी कि हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं, जो अज्ञात राशि है हमारे पास, अज्ञात चर है, वो क्या है हमारे पास, सिक्कों की संख्या, ठीक है। तो सबसे पहले हमें हमें क्या करना पड़ेगा, मान लेते हैं कि उस थैले में सिक्कों की संख्या x है। क्या क्या क्या, क्या कर लेंगे, माना कि सिक्कों की संख्या, सबसे पहले जिस चीज को हमें ज्ञात करना है उसी को हम मान लेते हैं कि माना कि सिक्कों की संख्या क्या है हमारे पास, सिक्कों की संख्या है बराबर x मान लेते हैं, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, समीकरण हल करके नहीं बताना है, सिर्फ समीकरण बनाना है, कैसे समीकरण बनाते हैं, ठीक है। तो देखो प्रश्न में क्या दिया है, सिक्कों की संख्या ज्ञात कीजिए, और क्या क्या दिया गया है, थैले में पचास पैसे के सिक्के हैं, पचास पैसे के सिक्के हैं, यानी कि सिक, एक सिक्के की कीमत क्या है, यहाँ पे लिख सकते हैं, दिया है, दिया क्या है, एक सिक्के की कीमत, एक सिक्के की कीमत। अब एक सिक्के की कीमत क्या दिया गया है, पचास पैसे दिया गया है, एक सिक्के की कीमत बराबर दिया है पचास पैसे। अब चूंकि देखो पचास पैसे दिया गया है और उस प्र, इस प्रश्न में एक और बात क्या बोली गई है कि उस थैले में तीस रुपए है, या तो हम इस पचास पैसे को रुपये में बदल लेते हैं या फिर इस तीस रुपये को पैसे में बदल लेते हैं। क्यों? क्योंकि हमें तुलना करने के लिए पैसे और रुपये दोनों को, दोनों एक ही राशि में चाहिए, ठीक है, एक ही यूनिट होनी चाहिए, दोनों की इकाई जो है एक होनी चाहिए। या तो यहाँ पे पचास पैसे हैं तो इसको भी हम तीस को, तीस रुपयों को पैसों में कन्वर्ट कर लेंगे, या फिर एक काम करते हैं, ये जो पचास पैसे हैं इसी को हम रुपये में बदल लेते हैं, यानी कि पचास पैसे कितने रुपये के बराबर होगा, सौ पैसे का एक रुपये होता है, पचास पैसे का आधा रुपये, या फिर हम इसको क्या लिख सकते हैं, या फिर वन बाई टू रुपये, या फिर वन बाई टू रुपये को हम और क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव रुपये, ठीक है। एक सिक्के की कीमत कितनी है, जीरो पॉइंट फाइव रुपये। अब आगे हमको क्या करना है, देखो प्रश्न में ही क्या बोला गया है कि उस थैले में टोटल तीस रुपये हैं। हम, हमने क्या माना है कि सिक्कों की संख्या x है और एक सिक्के की कीमत जीरो पॉइंट फाइव पैसे है। तो देखो सिक्कों की संख्या, जैसे कि हम लेते हैं एक सिक्के की कीमत जीरो पॉइंट फाइव रुपये यानी कि आधा रुपये, दो सिक्कों की कीमत क्या हो जाएगी जीरो पॉइंट फाइव गुणा दो, तीन सिक्कों की कीमत क्या हो जाएगी जीरो पॉइंट फाइव गुणा तीन। उसी प्रकार एक सिक्कों हैं, एक सिक्के हैं तो एक सिक, एक सिक्कों की कीमत क्या हो जाएगी zero point five multiplied by x. और प्रश्न में ही क्या बोला गया है कि एक सिक्के, यहाँ पे एक्स बराबर नहीं है, एक सिक्कों की कीमत बराबर जीरो पॉइंट फाइव एक्स है। और यही प्रश्न में क्या बोला गया है कि एक सिक्कों यानी कि टोटल सिक्कों की संख्या गुणा सिक्कों की कीमत बराबर क्या हो जाएगी, तीस रुपये है, यही प्रश्न में बोला गया है, ठीक है। तो हम इसको क्या लिखेंगे, इसको समझाने के लिए लिखा गया था। तो अब हम इसको क्या लिखेंगे, इसको समझा लिया हमने, इसको समझाने के लिए बस लिखा गया था। अब क्या लिखेंगे हम, अतः, अतः सिक्कों की संख्या, सिक्कों की संख्या गुणा एक सिक्के की कीमत, या फिर लिख देंगे सिक्के की कीमत, एक सिक्के की कीमत बराबर क्या हो जाएगा, तीस रुपए। ये प्रश्न में दिया गया है, ठीक है, प्रश्न में ये दिया गया है कि थैले में कुल तीस रुपए हैं। हमने क्या मान लिया कि मानना कि उस थैले में कुल सिक्के एक्स हैं, सिक्कों की संख्या ही एक्स है। अब एक सिक्के की कीमत 0.5 रुपए है तो एक सिक्कों की कीमत कितनी हो जाएगी, 0.5। यहाँ पे लिख देंगे सीधा सीधा, सिक्कों की संख्या है एक्स, 0.5 गुणा हो जाएगा तो ये कितना है, तीस रुपए है थैले में टोटल। इस प्रकार हमने क्या निकाल लिया, 0.5 x is equal to thirty. ये हमने क्या बना लिया, समीकरण बना लिया। तो सबसे पहले हम समीकरण बनाना सीखते हैं, फिर उसको हल हल करना सीखते जाएंगे, ठीक है। सिंपल है, समीकरण कैसे बनाते समझ आ गया, ठीक है। कथन से समीकरण हमने बना लिया। कथन में क्या कहा गया है कि उस उस थैले में सिक्कों की संख्या मान लिया है एक्स, एक सिक्के की कीमत है 0.5, तो उस थैले में कुल सिक्कों की कीमत तीस रुपये के बराबर है। सिंपल है, यही प्रश्न में बोला गया है, उस थैले में कुल सिक्कों की कीमत तीस रुपये के बराबर है। बस समीकरण बन गया, ठीक है। इस तरीके से सिंपल है, आप समीकरण आप भी बना सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हल करके देखिए देखिएगा। एक और एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे कि अगर बोल रहा है कि चार पेंसिल की कीमत बीस रुपये है, एकदम सिंपल सा उदाहरण है, चार पेंसिल की कीमत बीस रुपये है। सबसे पहले मान लेते हैं कि एक पेंसिल की कीमत बराबर एक्स रुपये है, तब चार पेंसिल की कीमत चार एक्स हो जाएगी और कितना बोला गया है, बीस रुपये बोला गया है। सिंपल सा हमने यहाँ पे समीकरण बना लिया। एक पेंसिल की कीमत एक्स है तो चार पेंसिल की कीमत क्या हो जाएगी, चार एक्स है, और प्रश्न में बोला है कि वो बीस रुपये के बराबर है तो चार एक्स बराबर बीस, ये हो गया समीकरण। समीकरण बनाना हमने सीख लिया। चलिए अब आगे देखते हैं युगपत समीकरण। युगपत समीकरण क्या होता है, तो चलिए अब देखते हैं युगपत समीकरण। युगपत समीकरण किसे कहते हैं, तो देखो इससे पहले हमने दो समीकरण देखा, एक क्या था जिसमें एक थैले में पचास पैसे के सिक्के थे, इसमें ये वाला समीकरण बनाए, और चार पेंसिल की कीमत बीस रुपये है, इसमें ये समीकरण बनाए, है ना। तो दोनों ही समीकरणों में अगर हम देखें तो अज्ञात चर कितनी है, इसमें भी एक है और इसमें भी एक है, यानी कि एक ऐसी अज्ञात चर राशि है जिसका मान हमें पता करना है, ठीक है। लेकिन ऐसे भी हमें रैखिक समीकरण देखने को मिलेंगे जिनमें दो अज्ञात चर होंगे। कैसे, देखो मान लेते हैं एक प्रश्न है हमारे पास, दिया गया है कि दो संख्याओं का योग सात है, दो संख्याओं का योग सात है। मान लेते हैं, माना कि क्या मान लेते हैं, माना कि पहली संख्या क्या है, एक्स है, माना कि पहली संख्या एक्स है और दूसरी संख्या क्या है, दूसरी संख्या को कोई दूसरा मान लेते हैं, दूसरी संख्या को मान लेते हैं हम वाई, ठीक है। तो प्रश्न प्रश्न अनुसार अगर हम देखें तो क्या बोल रहा है, दोनों संख्याओं का योग, यानी कि पहली संख्या एक्स धन दूसरी संख्या, यानी कि दोनों संख्याओं का योग क्या है, सात है। यहाँ पे हमने समीकरण बना लिया।
अब देखो यहाँ पे हमें समीकरण बन गया। इस अगर समीकरण में अगर हम देखें, इस समीकरण को अगर हम हल करना चाहें तो हम क्या कर सकते हैं, चार पेंसिल की कीमत बीस रुपये है, तो एक पेंसिल की अगर हमें कीमत निकालनी हो तो बीस चार को गुणा के रूप में है, पक्षांतर करेंगे तो भाग हो जाएगा एक से बराबर पाँच। एक पेंसिल की कीमत क्या है, पाँच रुपये है। इस तरीके से हम इसे हल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर देखें कि दो संख्याओं का योग सात है, इसमें क्या बोला गया, दो संख्याओं का योग सात है, यानी कि पहली संख्या दूसरी संख्या दोनों संख्याओं का योग सात हो गया यहाँ पे। तो अगर हम पहली संख्या और दूसरी संख्या का मान निकालने बोलें तो क्या हम निकाल सकते हैं? पहली संख्या क्या होगी, दूसरी संख्या क्या होगी, हम पता कर सकते हैं क्या इस समीकरण से? नहीं पता कर सकते। एक अनुमान लगा सकते हैं कि क्या क्या हो सकता है। जैसे कि मान लेते हैं पहली संख्या एक है तो दूसरी संख्या छः होगी तब सात हो सकती है, या फिर अगर पहली संख्या दो होगी तो दूसरी संख्या क्या होगी, चार होगी, सॉरी चार नहीं पाँच होगी, इस तरीके से सात हो जाएगी। पहला संख्या तीन होगा तो दूसरा चार होगा तब सात हो सकती है, चार होगी तो दूसरी संख्या तीन होगी तब सात हो सकती है, ये अगर पाँच होगी तो ये दो होगी तब सात हो सकती है। वही कहने का मतलब वही है, फिर से रिपीट हो जाएगा। तो हम एक अनुमान लगा सकते हैं कि ये हो सकती है एक्स और वाई के अलग अलग मान ये हो सकते हैं, लेकिन क्या इसका सटीक और निश्चित उत्तर हम इस समीकरण से दे सकते हैं क्या? नहीं दे सकते। लेकिन यहीं पे अगर हमें एक समीकरण और दिया रहे, एक समीकरण क्या और दिया रहे, जैसे कि मान लेते हैं क्या समीकरण, जैसे कि पहला समीकरण दो संख्याओं का योग सात है, मान लेते हैं कि एक और कथन दिया गया है कि दोनों संख्याओं दोनों संख्याओं में अंतर कितना है, एक है। माना कि प्रश्न में ही अगर एक और दे दिया जाए, एक और कथन दे दिया जाए कि दोनों संख्याओं में अंतर एक है, तब हम एक और एक और समीकरण बना सकते हैं। कैसे? देखो दोनों संख्याओं का योग सात है तो हमने क्या बना दिया, एक्स प्लस वाई बराबर सात। अब बोल रहे हैं कि दोनों संख्याओं का अंतर यानी कि एक्स माइनस वाई बराबर क्या है, एक दिया गया है, एक। तो समीकरण ये हो गया दो। अब हमारे पास दो समीकरण हो गए, तो अब दो समीकरण हो गए तो क्या अब हम एक्स और वाई का मान निकाल सकते हैं? हल करके देख लेते हैं, फटाफट से हल करके देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, एक्स बराबर हम क्या लिख सकते हैं, वन प्लस वाई लिख सकते हैं, ठीक है। एक्स बराबर यहाँ पे जो भी मान मिला इस मान को अगर हम यहाँ पे रख दें पुनः समीकरण एक से, पुनः समीकरण एक से, पुनः समीकरण एक से, अब पुनः समीकरण एक में अगर हम देखें एक्स बराबर इतना है, यानी कि इस एक्स की जगह हम वन प्लस वाई लिख दें, यानी कि वन प्लस वाई, अब प्लस एक वाई है ही तो वाई बराबर क्या हो जाएगा सात। कहने का मतलब अब क्या हो जाएगा one plus two y is equal to क्या हो जाएगा सेवन। अगर इसी को हम इधर और हल करना चाहें <clears throat> तो ये क्या हो जाएगा वन प्लस टू वाई, एक बार फिर से लिख लेते हैं, इज इक्वल टू सेवन। अगर हम इसको आगे हल करें तो क्या हो जाएगा two y is equal to six. यहाँ पे हमने पूरा समीकरण हल करके दिखा दिया। सम, समझते हैं युगपत समीकरण को समझने के लिए यहाँ पे हल करके दिखाया जा रहा है। तो y बराबर क्या हो जाएगा, दो इधर भाग हो जाएगा तो छः बटे तीन यानी कि ये हो जाएगा, सॉरी छः बटे दो हो जाएगा तो ये हो जाएगा तीन। Y का मान तीन है तो x का मान क्या हो जाएगा वन प्लस वाई यानी कि क्या हो जाएगा चार हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे हमने x और y का मान निकाल लिया, x और y का एक निश्चित मान हमें मिल गया। x बराबर क्या है चार है और y बराबर तीन है, दोनों में अंतर कितना है एक का है, तीन के बाद चार, एक का अंतर है। और क्या बोला है दोनों का योग सात, तो चार और तीन सात होता है। तो देखो एक समीकरण, सिर्फ एक समीकरण था तब के केस में हम इसका मान नहीं निकाल पा रहे थे, लेकिन जब जैसे ही हमारे पास दो संख्या, दो समीकरण बना, x plus y equals seven, x minus y, x minus y equals to one, जैसे हमारे पास दो समीकरण प्राप्त हुए तब हमने इसका हल निकाल लिया। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि जब एक ही रैखिक समीकरण में दो अज्ञात चर राशि हो तब इन दोनों अज्ञात चर राशि का मान एक ही रैखिक समीकरण से निकालना कठिन होता है, लेकिन यदि हमारे पास एक और समीकरण दिया जाए तब इन दोनों समीकरणों की सहायता से इन x और y का मान हम ज्ञात कर सकते हैं। तो ऐसे ही समीकरणों को कहा जाता है युगपत समीकरण। ठीक है, युगपत समीकरण यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक x plus y is equal to seven और x minus y is equal to one, ऐसे ही समीकरणों को कहा जाता है युगपत समीकरण। ठीक है, आई होप कि युगपत समीकरण के बारे में अच्छे से समझ गए होंगे। युगपत समीकरण कहते हैं इन्हें। ठीक है, ठीक है, तो समझ में आ गया होगा युगपत समीकरण किन्हें कहेंगे। ऐसे दो समीकरण जिनकी सहायता से उन समीकरणों में आए दो अज्ञात चर राशि का मान हम पता कर सकते हैं, उन समीकरणों को क्या कहेंगे, युगपत समीकरण कहेंगे। ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं समीकरणों को हल कैसे किया जाता है, कौन कौन से मेथड से हम हल कर सकते हैं, उनके बारे में देखते हैं। तो चलिए देखते हैं समीकरणों को हल कैसे करते हैं। समीकरणों को हल करने का सबसे पहला विधि होता है वो होता है aalekhi vidhi. aalekhi vidhi को हम ग्राफ पेपर की सहायता से हल करते हैं। इसको हल करने के लिए हमें ग्राफ पेपर की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, ग्राफ पेपर तो आपके पास होगा ही। ठीक है, तो यहाँ पे हम व्हाइट बोर्ड में यहाँ पे बना के दिखाएंगे ग्राफ पेपर कैसे हल करना है। उसके बाद आप ग्राफ पेपर में ट्राई कीजिएगा, एकदम सटीक उत्तर आपको मिलेगा। ठीक है, तो चलिए इसको हल करने के लिए इसका कोई कॉन्सेप्ट तो है नहीं, कॉन्सेप्ट को भी हम प्रश्न की सहायता से समझ लेंगे। कैसे हम aalekhi vidhi से हल कर सकते हैं, इसको एक प्रश्न की सहायता से देखते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं एक उदाहरण के लिए। कक्षा दसवीं में कुल विद्यार्थी दस हैं, लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है, तब दोनों की संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, कक्षा दसवीं में कुल दस विद्यार्थी हैं और वहाँ जो लड़कियों की संख्या है वो लड़कों की संख्या के से चार अधिक है। तो इसकी सहायता से हम हमें क्या करना है, दोनों की संख्या ज्ञात करना है। जो हमें ज्ञात करने के लिए बोला जाता है उसी चीज़ को हम सबसे पहले चर राशि मान लेते हैं। क्या करेंगे, सबसे पहले माना कि लड़कों एवं लड़कियों की संख्या को मान लेते हैं। माना कि माना कि क्या मानेंगे हम, लड़कों की संख्या मान लेते हैं। माना कि, सॉरी यहाँ पे हम लिखेंगे माना कि लड़कों की संख्या क्या है, लड़कों की संख्या बराबर x मान लेते हैं। ठीक है, और लड़कियों की संख्या को काम क्या मान लेते हैं, y मान लेते हैं। लड़कियों की संख्या बराबर y है। ठीक है, अब देखो प्रश्नानुसार क्या बोला गया है, तो कुल विद्यार्थी कितने हैं, दस हैं। अतः प्रश्नानुसार यहाँ पे हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार। ठीक है, छोटा छोटा लिखते हैं थोड़ा सा। प्रश्नानुसार क्या बोला गया है प्रश्न में, लड़कों तथा लड़कियों की संख्या, कुल विद्यार्थियों की संख्या क्या हो जाएगी, लड़के एवं लड़कियों की संख्या बराबर क्या हो जाएगी, दस हो जाएगी। यहाँ पे हम लिख सकते हैं लड़कों की संख्या प्लस लड़कियों की संख्या बराबर क्या हो जाएगी, दस। ठीक है, ये हो गया हमारा पहला समीकरण। और दूसरा क्या बोला गया है, एक और देखिए, लड़कियों की जो संख्या है वो किसके बराबर है, लड़कों की संख्या से चार अधिक है। तो हम क्या लिख सकते हैं, लड़की तथा, यहाँ पे लिखेंगे तथा द्वितीय प्रश्न अनुसार, द्वितीय प्रश्न अनुसार क्या बोला गया है प्रश्न में ही, जो लड़कियों की संख्या है यानी कि y है वो किसके बराबर है, x प्लस फोर, लड़कों की संख्या से चार अधिक है। इस तरीके से हमने समीकरण बनाना तो सीख ही लिया पहले, इस तरीके से समीकरण हमने बना लिया। पहला क्या बोला गया है कि दोनों माने कि लड़कों और लड़कियों की कुल संख्या टोटल दस है, लड़कियों की जो संख्या है वो लड़कों की संख्या से चार अधिक है। हमने दो समीकरण बना लिया। अब इन दोनों समीकरणों की सहायता से एक्स और वाई का मान ज्ञात करना है, वो भी हमें aalekhi vidhi से कैसे हल करेंगे देखते हैं। तो देखिए aalekhi vidhi से समीकरणों को कैसे हल किया जाता है, किसी भी एक समीकरण की सहायता से, यहाँ पे हम देखते हैं समीकरण एक से, किसी भी एक समीकरण की सहायता से, समीकरण एक से अगर हम देखें तो क्या दिया गया है, x plus y is equal to क्या दिया गया है, टेन। अगर हम x बराबर इसको क्या लिख सकते हैं, टेन माइनस वाई लिख सकते हैं। ठीक है, समीकरण एक को हम क्या लिख सकते हैं, y को उस पक्षांतर कर दिए। यहीं से शुरू होता है aalekhi vidhi. कैसे करते हैं देखो, क्या करते हैं, किसी भी एक समीकरण से किसी एक चर का मान दूसरे चर के आधार पर निकाल लेते हैं। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे y का मान क्रमशः एक दो तीन रखते जाने पर x का मान क्या मिलता है, उन मानों को हम यहाँ पे एक सारणी बना के लिख लेंगे। और चूंकि x और y का जो भी मान मिलेगा उस x और y यानी कि बिंदु का मान मिलेगा, अलग-अलग बिंदुओं का मान मिल जाएगा। तो उन x और y के मानों को क्रमशः हम ग्राफ पेपर पर दर्शाते जाएंगे, जिससे हमें क्या मिलेगा, एक रेखा मिल जाएगी। ठीक है, हल करते जाएंगे समझ में आएगा। क्या करेंगे, किसी एक समीकरण में किसी एक चर, किसी एक समीकरण की सहायता से किसी एक चर का मान दूसरे चर के सापेक्ष में या फिर दूसरे चर के आधार पर हम ज्ञात कर लेंगे। यहाँ पे क्रमशः y का मान एक दो तीन रखने पर हमें x का मान मिलेगा, यानी कि x और y का अलग-अलग मान यहाँ पे मिलते जाएगा, मिलते जाएगा। उन मानों के यानी वो वे सभी मान क्या हो जाएंगे, एक एक बिंदु को दर्शाएंगी। तो उन्हीं सभी मानों के आधार पर अलग-अलग बिंदुओं को हम यहाँ पे ग्राफ पेपर पर दर्शाते जाएंगे। उन बिंदुओं को मिलाएंगे तो हमें एक रेखा मिल जाएगी। ठीक है, ये हमने किया समीकरण एक के साथ। पुनः यही दोहराना है समीकरण दो के साथ। समीकरण दो से भी हमें यहाँ पे एक्स के जगह अलग-अलग मान रख के या फिर वाई की जगह अलग-अलग मान रख के क्रमशः एक्स के अलग-अलग मान मिल जाएंगे। वहाँ पे भी हमें क्या मिलेगी, एक सारणी मिलेगी जिसमें एक्स और वाई के अलग-अलग मान दिए रहेंगे। एक्स वाई के अलग-अलग मान अलग-अलग बिंदुओं को दर्शाती हैं, उन बिंदुओं को पुनः हम ऐसे दर्शाते जाएंगे। इनसे क्या मिलेंगी, एक और रेखा हमें प्राप्त होंगी। तो ये जो पहले, पहले समीकरण से जो हमें रेखा मिलेंगी और दूसरे समीकरण से जो हमें रेखा मिलेंगी, वे दोनों एक दूसरे को कुछ इस प्रकार से किसी भी बिंदु पर काटेंगे। तो इन बिंदुओं पर जो भी मान मिलेगा, एग्जाम्पल के लिए तीन और आठ मिलता है या फिर तीन और नौ प्राप्त होंगे, तो ये और तीन और नौ क्या दर्शाते हैं, तीन क्या है एक्स और नौ क्या है वाई। ग्राफ पेपर में हमने ग्राफ पेपर में बिंदुओं को दर्शाना हम सीख चुके हैं पिछले भी क्लासों में। तो इस प्रकार से क्या होता है, ये जो एक्स और वाई के मान जो है यहाँ पे इस बिंदु को दर्शाते हैं। तो बिंदु के जिन मानों, इस बिंदु पर एक्स वाई के जिन मानों के लिए हमें इस कटान, यह कटान बिंदु मिलती है, वही एक्स बराबर और वाई बराबर मान होते हैं। ठीक है, यानी कि वही एक्स और वाई के मान होंगे। इस तरीके से हम aalekhi vidhi से इस समीकरण को हल करेंगे। ठीक है, आई होप कि अभी थोड़ा थोड़ा समझ में आया होगा। इसको हल करेंगे पूरा तो कम्प्लीटली आपको यह कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी हमने बताया कि किस प्रकार से हल करना है, चलिए हल करते जाते हैं इसको। तो चलिए यहाँ पे y के अलग अलग मान के लिए हम x के मान निकाल लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे सारणी बनाते जाते हैं क्रमशः, इस प्रकार से एक सारणी बना लेते हैं। हमने ये बना लिया एक सारणी। अब हम क्या करेंगे, x और y के अलग अलग मान के लिए, सॉरी y के अलग अलग मान के लिए हम क्या करेंगे, x के मान निकालते जाएंगे क्रमशः। जैसे कि यहाँ पे y के बराबर एक रखते हैं, y बराबर हम क्या रखेंगे, एक रखेंगे, तो x बराबर क्या हो जाएगा, दस माइनस एक, यानी कि दस में एक जाएगा तो क्या बचेगा, नौ मिलेगा। यानी कि जब हमने y बराबर क्या रखा, एक रखा, तो y बराबर हमें क्या मिला, नौ मिला, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम हटा देते हैं, या अब हम क्या करेंगे, y की जगह दो रखेंगे। हम क्या रखेंगे, y की जगह दो रखेंगे, तब x से बराबर क्या मिलेगा, दस माइनस दो, यानी कि दस में दो घटाएंगे तो क्या मिल जाएगा, ये हमें मिल जाएगा आठ। तो ये क्या मिल जाएगा, x का मान आठ। जब हमने y बराबर एक रखा तो x बराबर नौ मिला इस समीकरण से, ठीक है। ये वाला जो समीकरण है, मान लेते हैं इस समीकरण को a मान लेते हैं। तो इस समीकरण से हमें देखें तो y बराबर एक रखा तो x बराबर नौ मिला, y बराबर दो रखने पर x बराबर आठ मिलता है। उसी प्रकार y बराबर अगर हम तीन रखें, y बराबर हम क्या रखें, तीन रखें, तो हमें x बराबर क्या मिलेगा, दस में तीन जाएगा तो ये मिलेगा सात, यानी कि ये हो जाएगा सात। इसी प्रकार क्रमशः हम अलग अलग मान रखते जाएंगे। जब एक दो तीन चार करते जा रहे हैं तो क्रमशः x के मान क्या है, दस माइनस वाई, यानी कि दस में उतना संख्या घटते जाएगा तो क्रमशः एक एक कम होते जाएगी। तो ये इस प्रकार से हमें बिंदु मिलेगी। आप, आप चाहें तो इसको कम्प्लीटली निकाल के देख सकते हैं। ये हो जाएगा पाँच छः सात, और ये ज़्यादा नहीं निकालते हैं, चलो ठीक है सात तक रखते हैं, पाँच छः सात और एक और निकाल लेते हैं, ये हो गया आठ। इस तरीके से जब y का मान एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ रखते जाते हैं तो क्रमशः x का मान नौ आठ सात छः पाँच चार तीन दो इस प्रकार से हमें मिलते जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से अगर नौ रहे तो ये क्या मिल जाएगा, एक मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमने पहले समीकरण पहले समीकरण की सहायता से एक रेखा के लिए हमने अलग अलग बिंदुओं के मान निकाले हैं। यहाँ पे एक्स और वाई का अलग अलग मान निकल गया है। अब इस एक्स और वाई के अलग अलग जो मान निकले हैं इसी के इसी के आधार पर ये क्या है, एक्चुअल में हमारे बिंदुओं के मान है। तो इन बिंदुओं को हम क्रमशः ग्राफ पेपर पर दर्शा लेते हैं। पहले ग्राफ पेपर कैसे बनाते हैं, ग्राफ पेपर में ऐसा कुछ इस प्रकार से ले लेते हैं। मान लेते हैं ये क्या है, एक्स अक्ष है, ठीक है, ये एक्स अक्ष है और ये क्या है, वाई अक्ष है, इस तरीके से, ठीक है। अब हम इसमें क्रमशः ग्राफ में ग्राफ में दिया रहता है, अलग अलग लाइन बना हुआ होता है। हम मान लेते हैं कि इस तरीके से ये क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरीके से हम ग्राफ बना लेते हैं फटाफट। उसके बाद वीडियो का वीडियो में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इस तरीके से ग्राफ पर हमें संख्याओं को दर्शा लेना है। अब देखो, अब क्या देखना है, जब y का मान एक है तब x का मान नौ है, यानी कि हमें इस बिंदु को पहले उस ग्राफ में दर्शाना है। तो देखो दोनों पहली तो धनात्मक है, धनात्मक यानी कि x का धनात्मक मान इधर होता है, x का ऋणात्मक मान इधर होता है, y का धनात्मक मान इधर होता है ठीक है, और ये y लिख लेते हैं निगेटिव होता है, ये x होता है निगेटिव और ये x होता है पॉजिटिव, ठीक है, ये तो आपको पता ही होगा। तो x का धनात्मक मान के लिए इधर देखेंगे और y के धनात्मक मान के लिए ऊपर, y के ऋणात्मक मान के लिए नीचे और x के ऋणात्मक मान के लिए इस साइड, ठीक है, बाएं बाएं साइड। अब आगे देखते हैं, देखो y का मान जब एक है तब x का मान क्या है, नौ है। अब इस इसके लिए हम कौन सा बिंदु देखें, y का मान क्या है, एक, यानी कि y को मान एक, ये वाला एक हो गया, और x का मान क्या है, नौ, यानी कि यहाँ पे हम इसको आठ और एक नौ लिख लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे ये है नौ। तो अगर हम दोनों बिंदुओं को मिलाते हुए देखें तो यहाँ पे हमें एक बिंदु प्राप्त होता है, ठीक है, इसको हम, ठीक है, यहाँ पे एक बिंदु प्राप्त होता है, ये हो गया हमारा पहला बिंदु। अब दूसरा बिंदु देखें, जब y बराबर दो होता है तब x बराबर आठ, जब y बराबर दो है x बराबर क्या है, आठ है, यानी कि कुछ यहाँ पे इससे थोड़ा ऊपर और बायां, इस तरीके से एक बिंदु मिल गया। अगला बिंदु अगर देखें तो y बराबर जब तीन हुए तब x बराबर सात है, तो x बराबर सात और y बराबर तीन के लिए बिंदु कैसे हम देखें, x बराबर कितना है, सात, यानी कि ये शायद सात और y बराबर कितना है, तीन, यानी कि कुछ ऐसा मिल, मिलाते हुए ये यहाँ पे ये बिंदु मिल गया, ये वाला बिंदु। अगला अगर बिंदु देखें, x बराबर छः और y बराबर चार, x बराबर कितना है, छः, यानी कि ये कुछ इस तरीके से ऐसा, और x बराबर, सॉरी y बराबर है ये चार, तो ये बिंदु हमें फिर से मिल गया यहाँ पे। इसी तरीके से सभी बिंदुओं को क्रमशः हमें दर्शाते जाना है, तो कुछ इस प्रकार से हमें मिलेगा। आप ठीक है, आप अपने ग्राफ पेपर में दर्शा लीजिएगा जल्दी से, कुछ इस प्रकार से इसका ड्राइंग बनेगा और ये हो जाएगा आखिरी में इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से सभी बिंदुओं को मैंने वहाँ पे दर्शा लिया है। अब सभी बिंदुओं को दर्शाते हुए अगर मैं एक रेखा खींचूँ तो कुछ इस प्रकार से रेखा बन जाएगी हमारी, ये हो गया इस तरीके से, ठीक है। हमें एक सिंपल रेखा मिल गई है, एक सीधी रेखा, रैखिक सम, इस रैखिक समीकरण की सहायता से हमने एक रेखा ड्रॉ कर लिया है यहाँ पे। अब क्या करते हैं, जैसा कि हमने पहले समीकरण से किया वैसा ही सेम दूसरे समीकरण की सहायता से करते हैं। यहाँ पे जो दूसरा समीकरण दिया गया है उसकी सहायता से हम एक्स और वाई के अलग अलग मानों के लिए हम अलग अलग बिंदु प्राप्त करते हैं, उन बिंदु को भी वहाँ ड्रॉ करेंगे। तो चलिए इसको मिटा लेते हैं। पहले पहले समीकरण की सहायता से हमने एक सारणी बनाई थी, उस सारणी के आधार पर हमने एक रेखा ड्रॉ कर लिया है यहाँ पे। सिमिलरली अब क्या करना है, अब दूसरे समीकरण की सहायता से फिर से सारणी बनाना है और फिर से एक रेखा ड्रॉ करनी है, ठीक है। तो देखो दूसरा समीकरण है पुनः इस समीकरण से, अब देखो पुनः समीकरण दो से, समीकरण दो से, समीकरण दो को एक बार और लिख लेते हैं। Y बराबर क्या है यहाँ पे, x प्लस फोर, इस तरीके से समीकरण दिया गया है, मान लेते हैं इसको b लिख लेते हैं, ठीक है। अब देखो इस समीकरण b में अगर हम x का अलग अलग मान रखें, जैसे कि x का मान क्रमशः एक दो तीन चार रखते जाएं तो y का अलग अलग मान हमें मिलते जाएगा। उन्हीं मानों को फिर से लिखते हुए उन्हीं मानों के लिए हम एक फिर से सारणी बना लेते हैं। यहाँ पे इस सारणी में हम क्या करते हैं, x और y के अलग अलग मानों को लिखते जाते हैं क्रमशः। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए अब देखो पिछले समीकरण में हमें क्या मिला था, x का मान मिला था y के रेस्पेक्ट में, यानी कि y का अलग अलग मान रखते गए तो हमें x का अलग अलग मान मिला। इसमें हम क्या करते हैं, x का अलग अलग मान रखते जाते हैं तो y का मान मिलते जाएगा, ठीक है। सिमिलरली वैसे ही करना है जैसे हमने पहले किया था। चलो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे अगर हम x की जगह अगर इसको लिख लेते हैं x और इसको लिखते हैं तो y। सबसे पहले अगर हम x की जगह एक रखते हैं, जब हम x बराबर एक रखें तब हमें y बराबर क्या मिलेगा, देखो x बराबर एक रख दिया, y बराबर तो y बराबर क्या मिल जाएगा, x की जगह एक रखा तो चार और एक पाँच, y बराबर हमें क्या मिल गया पाँच। तो x बराबर जब हमने एक रखा y बराबर हमें मिल गया पाँच। उसी प्रकार हम x की जगह हम क्या रखते हैं, दो रखते हैं। जब x बराबर हम दो रखेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दो, तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा चार और दो छः हो जाएगा। तो जब हमने x बराबर दो रखा तो y बराबर हमें क्या मिला छः। फिर से अब हम क्या करते हैं, अब x बराबर हम रखते हैं यहाँ पे तीन, x बराबर जैसे ही तीन रखेंगे तो यहाँ पे क्या मिल जाएगा, ये वैल्यू हमें सात, यहाँ पे क्या मिल जाएगा x बराबर तीन रखा तो y बराबर मिला सात। फिर से अब हम क्या करते हैं, x की जगह अब हम रखते हैं चार, जब हम x की जगह चार रखेंगे तो ये चार रखेंगे तो क्या मिल जाएगा चार और चार आठ, ठीक है। एक से बराबर चार रखा तो y बराबर मिल गया आठ। अब x की जगह फिर से हम करते हैं पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच और पाँच और चार नौ हो जाएगी, ये क्या हो जाएगी नौ, ठीक है। तो इस तरीके से हमें एक से बराबर पाँच रखने पर y बराबर क्या मिल गया नौ, ठीक है। यहाँ तक कि जो जो भी संख्या हमें मिली है, यहाँ तक हमें जो भी बिंदु के मान मिला है, इस बिंदु को क्रमशः यहाँ पे ड्रॉ करके देखते हैं क्या इतनी ही बिंदुओं की क्या इतनी ही बिंदुओं को अगर हम यहाँ पे ड्रॉ करें तो जो लाइन बनेगा वो अगर इसको क्रॉस कर लेता है तो हमें और इसको हल करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो पहले इन बिंदुओं को हम ग्राफ पेपर पर ड्रॉ करके देख लेते हैं। अगर अगर इन बिंदुओं से जो रेखा बनती है वो इसको क्रॉस नहीं करती है तब हम इसके और आगे मान निकालेंगे और रेखा को क्रमशः आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। पहले चेक कर लेते हैं। तो चलिए देखो, जब एक से बराबर एक है तब y बराबर पाँच है। अब हम दूसरा रेखा बनाएंगे, मान लेते हैं कि ये रेखा क्या है, L है। अब हम दूसरा रेखा बनाएंगे, ठीक है। दूसरे रेखा के लिए इस बिंदु को ड्रॉ करते जाएंगे। तो देखो जब एक से बराबर एक है तब y बराबर पाँच है। जब एक से बराबर एक है, एक से बराबर एक यानी कि ये वाले लाइन में हम ये वाले अक्ष में आगे बढ़ते जाएंगे। एक से बराबर एक है तब y बराबर कितनी है, एक दो तीन चार पाँच, तो ये हो जाएगा y और ये हो जाएगा x। तो पहला बिंदु हमें मिलता है इस जगह पर, ठीक है। दूसरा देखो, जब x बराबर दो है तब y बराबर कितना है, छः। जब x बराबर दो है यानी कि एक दो, जब x बराबर दो है ऊपर बढ़ते जाते हैं तब y बराबर कितना है, छः है। तो ये हमें मिल गया दूसरा बिंदु, ठीक है। उसके बाद अगर हम अगला बिंदु देखें तो यहाँ पे देखो एक से बराबर जब तीन है तब y बराबर कितना है, सात। जब एक से बराबर तीन है, एक दो तीन, तब y बराबर कितना है, y बराबर है सात। इस तरीके से इसको आगे बढ़ाएंगे और ये y बराबर कितना है, सात। ये वाले जगह पर मिल रहा है कहीं पर, ठीक है। इस तरीके से ये बिंदु भी मिल गया। अगर हम देखें तो ये बिंदु अगर हम देखें तो इस लाइन को भी प्रतिच्छेद करने लगी है, ठीक है। इससे पहले भी पहले भी जब हमने रेखा खींचा था तो उस रेखा में भी ये वाला बिंदु हमें मिला था और पुनः इस रेखा में भी हमें ये वाला बिंदु मिल गया, ठीक है। यानी कि इस बिंदु पर क्या हो रहा है, प्रतिच्छेद हो रहा है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान देंगे। अब आगे भी ड्रॉ कर लेते हैं। अगला क्या है, जब x बराबर चार है तब y बराबर आठ है। जब x बराबर क्या है, चार है, तब y बराबर कितना है, आठ है। ये क्रमशः हो जाएंगी इस जगह पर मिलेंगे, ठीक है, इस तरीके से। अगला इसी प्रकार देखें, आगे ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, फिर भी हम बिंदु निकाल लें तो ड्रॉ कर लेते हैं। एक से बराबर पाँच है तो y बराबर कितना है, y बराबर है नौ, इस तरीके से यहाँ पर मिल रहा है। अब इस बिंदुओं, इन बिंदुओं को मिलाएंगे अगर हम तो ये प्रकार, इस प्रकार की रेखा बनेगी, ठीक है। अब बराबर स्केल से अगर हम लाइन खींचेंगे तो एक, एक सीध में लाइन आएगा, ठीक है, इस तरीके से होगा। अब अगर हम देखें तो ये जो लाइन है, अभी जो हमने रेखा खींची है वो प्रीवियसली यानी कि जो इससे पहले जो हमने लाइन ड्रॉ किया था उस लाइन को कौन से बिंदु पर काट रही है, तो ये तीन और सात, ठीक है। इससे पहले भी जो हमने रेखा खींची थी उस रेखा में भी यह बिंदु मिला था तीन और सात, एक्स के मान तीन होगा तब वाई के मान सात मिला था। ये जो रेखा हमने बनाई है, अभी जो रेखा ड्रॉ की है, इसमें भी हमें एक बिंदु मिल रहा है तीन और सात, और ये दोनों एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके आगे अब हमें हल करने की जरूरत नहीं है, हमें कौन सा मिल गया, दोनों रेखाओं का प्रतिच्छेद बिंदु मिल गया, दोनों रेखाएं एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है। तो ये जो प्रतिच्छेद बिंदु है यानी कि x बराबर तीन और y बराबर सात है, यही क्या है प्रतिच्छेद में, यही क्या होगा, इस समीकरण का हल हो जाएगा। जिस बिंदु पर दोनों रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही हैं उस बिंदु पर x और y के जो मान हैं वही समीकरण के हल होंगे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, x बराबर तीन और y बराबर सात। इसका मतलब क्या है कि हमने x को क्या माना था, लड़कों की संख्या, यानी कि x बराबर तीन, यानी कि x बराबर तीन जो है वो क्या हो जाएगी, लड़कों की संख्या हो जाएगी, और y बराबर सात जो है वो क्या हो जाएगी, लड़कियों की संख्या, ये क्या हो जाएगी, लड़कियों की संख्या, ठीक है। इस तरीके से आपको उत्तर में लिखना है कि चूंकि दोनों समीकरणों से प्राप्त रेखाएं एक दूसरे को बिंदु तीन और सात, बिंदु तीन सात पर प्रतिच्छेद करती है, इसका मतलब क्या है कि बिंदु तीन सात इस समीकरण का हल होगा। बिंदु तीन सात के लिए x बराबर तीन तथा y बराबर सात हैं, अतः अतः लड़कों की संख्या x बराबर तीन होगी और लड़कियों की संख्या y बराबर सात होगी, ठीक है। इस तरीके से आपको कंप्लीट आंसर लिखना है। जब हम क्वेश्चन क्वेश्चन को हल करेंगे तो इसका आंसर भी अच्छे से यहाँ पे लिख के दिखाएंगे। अभी जो हमने बोला वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, समीकरण को किस प्रकार से हल करते हैं, ठीक है। तो aalekhi vidhi से इसी प्रकार से आपको सभी प्रश्न हल करने हैं। जो प्रश्नावली पहला है वो aalekhi vidhi पर ही डिपेंड करता है। तो aalekhi vidhi I hope कि आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। यदि अभी भी आपको कोई डाउट होगा तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, उनका सॉल्यूशन आपको जरूर दिया जाएगा। यदि जरूरत पड़े तो एक और वीडियो बना के आपको समझाया जाएगा। तो I hope कि ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। तो आगे प्रश्नावली की ओर बढ़ते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, इसका एक कंप्लीट नोट्स भी आपको मिल जाएगा। नोट्स में आप चाहें तो नोट्स देखकर भी और अच्छे से पढ़ सकते हैं। नोट्स कैसे प्राप्त कर सकते हैं वीडियो के एंड में दिखाया गया है, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए प्रश्नावली के क्वेश्चन हल करते हैं। अच्छा रुको, कुछ बातें और हैं जो प्रश्नावली हल करने से पहले हमें जाननी है। सबसे पहले जान लेते हैं कि क्या ये जो आंसर निकला है ये प्रश्न को संतुष्ट करता है। तो देखो क्या बोला है, कुल विद्यार्थियों की संख्या दस है, तो हाँ लड़कों की संख्या तीन है, लड़कियों की संख्या सात है, दोनों को जोड़ेंगे तो दस आएगा। पहला कथन संतुष्ट करता है। दूसरा क्या बोला, लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है, तो लड़कियों की संख्या सात है, लड़कों की संख्या तीन है, तो हाँ सात तीन से चार अधिक है, यानी कि दूसरे कथन को भी संतुष्ट करता है, ठीक है। तो देखो समीकरणों को हल करके हमने जो बिंदु प्राप्त की, उन बिंदुओं से हमने जो दो रेखाएं प्राप्त की, वो दो रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं। लेकिन जरूरी है क्या कि हर बार दो, दोनों रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करें? नहीं। तो ये रेखाएं कुछ इस प्रकार से भी मिल सकती हैं, दोनों रेखाएं एक दूसरे को या तो प्रतिच्छेद कर रही हैं, या तो दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर आगे बढ़ रही हैं, या फिर दोनों रेखाएं एक दूसरे के ऊपर यानी कि एक दूसरे को ढकते हुए आगे बढ़ रही है इस तरीके से। तो तब के केस में इनका हल किस प्रकार मिलेगा, हल मिलेगा भी कि नहीं, इनके बारे में भी जान लेते हैं। तो चलिए देखते हैं समीकरणों से प्राप्त रेखाओं के कौन-कौन से कंडीशन हो सकते हैं और उनके आधार पर समीकरणों के हल किस प्रकार के होंगे, उनके उत्तर क्या होंगे। ठीक है, तो सबसे पहला कंडीशन देखिए। सबसे पहला कंडीशन क्या है, जब समीकरणों से प्राप्त रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती है तब समीकरण का केवल एक हल होगा। इसका पहला उदाहरण अभी उदाहरण में हमने देख ही लिया है। ठीक है, क्या बोल रहा है कि जब समीकरणों से प्राप्त रेखाएं एक दूसरे को किसी बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हो, तो देखो मैं बोलना चाहूंगा कि जब दो रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती है तो ये जो कटान बिंदु है वही समीकरण का हल होगा। ठीक है, जो कटान बिंदु है वही समीकरण का हल होता है और यहाँ पे जो भी बिंदु का मान मिलेगा वही बिंदु के मान क्या होंगे, एक्स और वाई या फिर दो जो भी अज्ञात चर राशि हैं उनके मान होंगे। ठीक है, तो पहला क्या बोलता है, जब समीकरणों से प्राप्त रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती है, यानी कि अब ये दोनों तो एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करेंगे, दोबारा ये रेखाएं एक दूसरे को कहीं पर प्रतिच्छेद करेंगी क्या, नहीं, जैसे ही आगे बढ़ते जाएंगे ये एक दूसरे से दूर होती जा रही हैं। ठीक है, तो दोबारा कभी प्रतिच्छेद नहीं करेंगे, तो केवल एक ही जगह पर प्रतिच्छेद करेंगे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, केवल हमें एक मिलेगा, यानी कि इस समीकरण का केवल एक हल होगा, अद्वितीय हल होगा। ठीक है, दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है, जब समीकरणों से प्राप्त रेखाएं एक दूसरे के समांतर होंगे तब समीकरणों के कोई भी हल नहीं होगा। देखा देखो पहले ही मैंने क्या कहा, पहले कंडीशन में क्या बताया कि जब एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगे तो जो प्रतिच्छेद बिंदु है वही उसका हल होगा। लेकिन जब हमें ऐसी रेखाएं मिलती है, एग्जाम्पल के लिए कुछ इस प्रकार की अगर रेखाएं मिलती है, ये दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर है, समांतर है इसका मतलब ये दोनों एक ही दिशा में और एक ही दिशा में एक दूसरे के समांतर आगे बढ़ती जाएंगी बढ़ती जाएंगी, ये दोनों एक दूसरे को कहीं पर काट ही नहीं सकते। तो जैसे कि मैंने पहले बताया कि एक दूसरे को जिस बिंदु पर काटते हैं वही उसका आंसर होता है, ये दोनों एक दूसरे को काटेंगे ही नहीं तो इसका आंसर कहाँ से मिलेगा, है ना, वो कटान बिंदु हमें प्राप्त ही नहीं होगा। तो इसका मतलब क्या है कि जब समीकरण से प्राप्त रेखाएं एक दूसरे के समांतर हो तो समीकरण के कोई भी हल नहीं होगा, इसका हमें कोई उत्तर ही नहीं मिलेगा। ठीक है, तो हम इसका आंसर में क्या लिखेंगे, अतः समीकरण का कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं होगा। ठीक है, अब तीसरा कंडीशन क्या बोलता है, यदि समीकरणों से प्राप्त रेखाएं दोनों संपाती हो, संपाती हो यानी कि एक दूसरे को ढक लेते हो, तब समीकरण के अनंतः अनेक हल होंगे। अब देखो संपाती का क्या मतलब है, ये मान लेते हैं कि एक रेखा हमें ऐसी मिलती है, ठीक है, जब एक समीकरण से हमने अलग-अलग बिंदु प्राप्त की, उन बिंदुओं से हमने जो रेखाएं प्राप्त की वो उनमें से एक रेखा मान लेते हैं कि ये है। ठीक है, ये हमें समीकरण एक से एक रेखा प्राप्त हुई। अब मान लेते हैं कि दूसरे समीकरण से जब हम रेखा रेखा बनाते हैं तो उस दूसरे समीकरण से भी हमें ऐसी बिंदु मिलती हैं जो इस रेखा में स्थित हो, यानी कि इन रेखाओं इन रेखाओं से ही होके जाती हो, तो दूसरे समीकरण से हमें प्राप्त रेखा भी मान लेते हैं इसी के ऊपर बनेगी, तो दोनों रेखाएं एक दूसरे के संपाती हो गई। ठीक है, जैसा पहला रेखा था वैसे ही उसके ऊपर दूसरा रेखा भी आ गया। अब जैसे कि हमने पहले कंडीशन में बताया था कि जब दो रेखाएं एक दूसरे को किसी बिंदु पर काटती है, एक दूसरे को क्रॉस करती है, वो बिंदु उसका आंसर होता है।
इसके कंडीशन में हमें वो बिंदु कहाँ पर मिलेंगी, तो देखो इस जगह पर एक दूसरे को काट रही, हाँ एक दूसरे पर है, एक दूसरे के एक दूसरे के जस्ट ऊपर में है, एक दूसरे के पास में, यानी कि एक दूसरे को इस बिंदु पर काट रही हैं। आगे देखें तो यहाँ भी काट रही है, यहाँ भी काट रही, आगे जहाँ तक ये रेखा बढ़ती जाएगी वहाँ तक वो एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में है, सीधा बोलें तो एक दूसरे के सरफेस में, तो एक दूसरे को टच कर रही हैं, ठीक है। तो ऐसे हमें कितनी बिंदुएं मिल सकती हैं, तो इस ऐसी हमें अनेक बिंदुएं मिल सकती हैं। इसका मतलब क्या है कि हमें ऐसे बहुत सारे बिंदुएं मिलेंगे जहाँ पे ये दोनों एक दूसरे को टच करते होंगे, ठीक है। तो ऐसे केस में जब समीकरण से प्राप्त रेखाएं एक दूसरे के संपाती हो, यानी कि एक दूसरे को ढक लेते हो, तब के केस में हमें समीकरण के अनंतः अनेक हल मिलेंगे, ठीक है। ये तीन कंडीशन है, तीनों कंडीशन आपको ध्यान में रखना है। जब भी हम aalekhi vidhi से हल करेंगे, जब भी हम aalekhi vidhi से हल करेंगे तब के कंडीशन में यदि हमें कोई ऐसी रेखाएं प्राप्त होती है जो एक दूसरे को काटती हो, तब के केस में हमें सीधा सीधा आंसर मिल जाएगा। यदि हमें किसी केस में इस प्रकार के आंसर मिलते होंगे, जब aalekhi vidhi से हल करेंगे तो आखिरी में हमको ग्राफ बनाना पड़ेगा। तब ग्राफ बनाने में अगर हमें ऐसा उत्तर मिलता है तो हम इसके उत्तर में क्या लिखेंगे, अतः समीकरण के कोई भी हल नहीं होंगे। यदि हमें ऐसा हल मिलता होगा कि समीकरण के समीकरण से प्राप्त रेखाएं एक दूसरे को ढकती होंगे, तब हम इसके उत्तर में क्या लिखेंगे, इस समीकरण के अनंतः अनेक हल होंगे, ठीक है। इस प्रकार से हमको देखना है, ठीक है। तो ये नोट पॉइंट है, इन तीनों पॉइंट को आप अच्छे से ध्यान में रखिएगा। इसका डिटेल हमने नोट्स में भी दिया है, आप चाहें तो नोट्स से भी पढ़ सकते हैं, नोट्स कैसे प्राप्त कर सकते हैं वह भी वीडियो में दिखाया गया है, तो आप वीडियो को देखिएगा, वहाँ से आप नोट्स प्राप्त कर लीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से ये हो गया। अब चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ।
तो चलिए अब देख लेते हैं कि ऑनलाइन क्लासेस के नोट्स आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे telegram group का लिंक दिया गया है, वहां क्लिक करके आप हमारा telegram group ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram group पर रोजाना क्लास खत्म होने के बाद ही रोजाना नोट्स शेयर कर दिया जाएगा, जिसको आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ जो आपको नोट्स मिलेंगे वो PDF फॉर्मेट में होंगे, जो कि पासवर्ड प्रोटेक्टेड होंगे, यानी कि इसमें पासवर्ड लगा होगा, जिसका पासवर्ड होगा Tricky Brain PDF, T R I C K B R A I N P D F. ध्यान रहे कि इसमें जो पहला लेटर है यानी कि टी है वो कैपिटल रहेगा और एंड में जो तीन लेटर है यानी कि PDF वो कैपिटल में रहेंगे, यानी कि बड़े अक्षर में रहेगा। तो I hope कि आपको हमारी क्लासेस अच्छी लग रही होगी। यदि हमारी क्लासेस अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दूसरे दोस्तों के पास भी शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।